तो आज की इस video में आप सभी से बात करने वाला हूं कि आप किसी भी video में अपनी वॉइस को कैसे ऐड कर सकते हैं, चाहे उस वीडियो को आपने खुद से शूट किया हो या फिर वह किसी और की वीडियो हो या फिर वह कोई नॉन कॉपीराइट वीडियो हो जिसे आपने किसी वेबसाइट से डाउनलोड किया हो, तो उस video में आप अपनी ओरिजिनल वॉइस कैसे ऐड कर सकते हैं और उस वॉइस को ऐड करने के साथ साथ आप उसे इस तरह से एडिट कर सकते हैं, किस तरह से आप उस वॉइस को चेंज भी कर सकते हैं, यही सारी चीजें आज की इस video में आप सभी को बताने वाला हूं। इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, बहुत ही काम की होने वाली है। और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। सो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है रिको, आप देख रहे हैं TechRiko। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो किसी भी video में अपनी वॉइस को डालने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में कोई भी वीडियो एडिटिंग ऐप को जो है वो इंस्टॉल कर लेना है। जैसे मैं यहाँ पर जो है वो काइन मास्टर का इस्तेमाल कर रहा हूँ। अगर आपके पास काइन मास्टर नहीं है तो आप इसे ईजिली फ्री में प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं और इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। सो इंस्टॉल करने के बाद आपको इसे ओपन करके सिंपली यहाँ पर आ जाना है, प्लस के आइकॉन पर क्लिक कर लेना है और क्योंकि आपको यूट्यूब के लिए वीडियो बनानी है इसलिए जो फर्स्ट ऑप्शन है सिक्सटीन बाई नाइन रेशियो का आपको वहीं पर क्लिक कर देना है। वहाँ पर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पर सबसे पहले ही आपको वीडियो सिलेक्ट करने के लिए बोल रहा है, तो आपको जिस भी video में अपनी वॉइस को ऐड करना है सबसे पहले आपको उस वीडियो के यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। जैसे मैं यहाँ पर कैमरे में चला जाता हूँ, मेरे कैमरे में काफ़ी सारी रिकॉर्डेड वीडियो है जिनमें से मैं कोई भी एक वीडियो जो है वो यहाँ पर इस तरह से सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब ये वीडियो जो है वो मेरी यहाँ पर आ चुकी है। अब यहाँ पर जब आप किसी भी video में अपनी वॉइस डालते हैं तो एक चीज़ का आपको हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि जो आपकी रॉ वीडियो है या ओरिजिनल वीडियो है उसमें से पहले से ही कोई ऑडियो हो सकती है जो कि उस वीडियो के साथ रिकॉर्ड हुई होगी या जो उस वीडियो में ऑलरेडी शामिल है। तो सबसे पहले आपको उस वीडियो में से उस ऑडियो को निकालना होगा, वरना अगर आप अपनी वॉइस उसके ऊपर ऐड कर देंगे तो कोई भी वॉइस क्लियर समझ में नहीं आएगी क्योंकि दोनों वॉइस जो है वो उसमें मिक्स हो जाएगी। तो सबसे पहले इसके अंदर जो भी म्यूज़िक है या जो भी ऑडियो है या जो भी वॉइस है सबसे पहले हमको उसको जो है वो निकालना है। इसके लिए हमें सिंपली वीडियो को ऐसे सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद साइड में जो भी ऑप्शन आएगा इसको ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है। सबसे नीचे एक्सट्रैक्ट ऑडियो का ऑप्शन मिल जाएगा। सिंपली हमें जो है वो इधर से इस तरह से ऑडियो को निकाल लेना है। उसके बाद लेफ्ट साइड में नीचे से थर्ड नंबर ऊपर की तरफ एक डिलीट का आपको ऑप्शन मिल जाता है, जहां से ये जो ऑडियो है यहाँ से ये डिलीट हो चुकी है। अब जैसे ही ये ऑडियो यहाँ से डिलीट हो गई, अब आपको सिंपली इसमें अपनी वॉइस को डालना है। तो आपको यहाँ पर जो एक इसका मेन्यू ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पर एक रिकॉर्ड का बटन आपको मिल जाता है। सिंपली आपको उस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको स्टार्ट बटन मिल जाएगा। जैसे ही आप स्टार्ट बटन दबाएंगे, मैं अभी इसमें जो कुछ भी बोल रहा हूँ वो सभी की सभी चीज़ें इस वीडियो के अंदर यहाँ पर रिकॉर्ड हो रही है और मैं इस तरह से बोलता ही जाऊँगा और ये सभी चीज़ें जो है वह इसमें रिकॉर्ड होती जाएगी। जैसे ही आप यहाँ पर स्टॉप बटन पे क्लिक करेंगे, ये देखिए आपकी जो रिकॉर्डिंग है वो यहाँ पर इजीली नीचे आ जाती है। अब यहाँ पर रिकॉर्डिंग तो आ गई है, लेकिन अब हमें इस रिकॉर्डिंग में या इस ऑडियो फाइल में और भी काफ़ी सारे अगर मॉडिफिकेशन करने हो, चेंजेस करने हो, तो वो हम कहाँ से कर सकते हैं वो भी मैं आप सभी को बता देता हूँ। तो सबसे पहले तो अगर आपको ये ऑडियो जो आपने रिकॉर्ड की है और अगर लगता है कि आपकी ऑडियो सही नहीं है, आप इसका प्रीव्यू देखना चाहते हैं तो यहाँ से आप इसका प्रीव्यू देख सकते हैं।
नीचे से आप अगर इसे चाहें तो वापस से री रिकॉर्ड कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि इसमें किसी तरह की गलती हुई है या आपने कुछ गलत बोल दिया है तो आप इसे वापस से रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ से आप इसे ट्रिम और स्प्लिट वगैरह कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ से इसको अगर स्प्लिट करना चाहूँ तो मैं यहाँ पर सिंपली ट्रिम एंड स्प्लिट पर करके ऐसे क्लिक कर दूंगा। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो दो ऑडियो फाइल हो चुकी है और ये बीच से कट हो चुकी है। अभी दोनों अलग-अलग ऑडियो फाइल में कुछ भी कर सकता हूँ। और अब बात करते हैं कि अगर हम अगर इसकी वॉइस को चेंज करना चाहते हैं, अगर मैं अपनी आवाज़ में थोड़ी इफेक्ट लाना चाहता हूँ, अपनी आवाज़ को थोड़ी गहरी या पतली बनाना चाहता हूँ, तो उसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ। तो सबसे पहले हमें ऑडियो को सिलेक्ट करना है और ऑडियो को सिलेक्ट करने के बाद आपको जो है वो यहाँ पर वॉइस चेंजर का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पर ऑलरेडी काफ़ी सारी आपको वॉइस के जो है वो सैंपल देखने को मिल जाएंगे, जिन पर एक एक पर क्लिक करके आप उस हिसाब से अपनी ऑडियो को बना सकते हैं या अपनी किसी भी video में जो है वो अपनी खुद की ओरिजिनल वॉइस को ऐड कर पाएंगे। सो दोस्तों, video कैसा लगा मुझे जरूर बताएं, अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दीजिए। सो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट video में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।